दोस्तों सबसे पहले इस वीडियो को एडिट करने के लिए मैं जितना सारा मेटरियल यूज किया हूँ सभी का लिंक डेस्क्रिशन में मिल जाएगा आप लोग डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों इस प्रकार वीडियो केसा आडिक करना है फूल प्रोसेस टेप बाई स्टेप इस वीडियो का अंदर में आपको बताऊंगा वीडियो को सुरू से लेकर इन तक जरूर देखे वीडियो सुरू करने पहले आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो अभी सस्क्राइब कर दीजिए सस्क्राइब करने के साथ नोटिविशन मेल का अपर क्लिक करके औल का अपर क्लिक कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए चले दोस्तों वीडियो से शूर करते हैं दोस्तों सबसे पहले काइन मैस्ट को ओपन कीजिए काइन मैस्ट को ओपन करनेक बाद यहासे एक प्लॉस का इकन मिलेगा इसका ओपर टैप कीजिए इसका ओपर टैप करनेक बाद आपको तीन प्रोजेक्ट सो करेगा 16.9 जो प्रोजेक्ट सो कर रहा है इसका अपर टैप कीजिए इसका अपर टैप करनेक बाद आपको इसपर का इंटरफेस आजाएगा यहाँ से एक एफेट को आड़ करना है जो कि क्लाउड का एफेक्ट है इस एफेट का लिंक डेस्क्रिप्शन में मिल जाएगा डाउड कर लिजे इसका बाद आपको गेमपले वीडियो आड़ करना है इसलिए लेयर का उपर क्लिक कीजिए लेयर का उपर क्लिक करनेक बाद मीडिया का अप्शन मिल जाएगा मीडिया का उपर टैप कीजिए ट्याप करनेक बाद आपका जो gameplay वीडियो है इसको select किजी gameplay वीडियो को select करनेक बाद इस्तरा का interface आ जाएगा इसको zoom करके full screen कर लेना है जैसा मैं zoom करके full screen करता हूँ full screen करनेक बाद right का उपर click किजी इसका बाद एक sticker को add करना है इसलिए layer का उपर click किजी layer का उपर click करनेक बाद sticker का option मिल जाएगा इसका उपर tap किजी ट्याप करनेक बाद sticker को download करना है get more का उपर click किजी get more का उपर click करके sticker को download कर लीजे cinematic frame sticker को download कर लीजे मैं download किया हूँ इसलिए download नहीं करता हूँ आप लोग download कर लीजे cinematic frame cinematic frame का उपर click किजी देता हूं, sticker को select करनेक बाद, sticker का length को बड़ा किजिए, आपका video का length जितना है, sticker का length इतना ही रखना है, इसका बाद gameplay video का उपर tap किजिए, tap करनेक बाद यहाँसे आपको बहुत सार option शो करेगा, उपर को slide किजिए, उपर को slide करनेक बाद यहाँसे एक option शो करेगा, chroma key, chroma key के अपर tap किजिये, chroma gate का आपर tap करनेक बाद इस प्रकर install आजाएगा, यहाद से chroma gate को enable कर देजिये, chroma gate को enable करनेक बाद यहाँस आपको 2 setting कर लेना है, यहाद से 2 line से और का लेना है, पहले वाला line में 32 से 34 रखना है और निचे वाला में आपको 55 रखना सब में आज़स्ट करता हूं इस प्रकार आप लोग आज़स्ट कर देना है आज़स्ट करनेिक बाद राइड का उपर क्लिक कर लिजए इसका बाद वीडियो कंप्रिट हो जाएगा वीडियो कंप्रिट होने के बाद जितना सेकेंड क AI एडिटिंग करना चाहतों इतना ही रखना बाकी क्लाउड का एश्ट्रा पार्ट को कॉड कर देना कॉड करनेक बाद आपका वीडियो 100% कंप्लीट हो जाएगा एडिटिंग कंप्लीट और नेक बाद आप लोग इस वीडियो को गैलेरी में दोस्तों के साथ सेयbia केज़िए अबही तक हमारा चனल को سस्क्राइब नहीं किया तो अबही शस्क्राइब कर दीजिए सस्कारइब पने खसाथ pas